सब्सक्राइब करें हमारे योट्यूब चनल साधना गोल्ड को और पाएं वीडियोस सबसे पहले बेल आइकन डबाना ना भुले अर्थात पत्नी को यहां इस्त्री की बात ने हो रही बेटी की बात ने हो रही यहां पत्नी की बात हो रही है पत्नी को काम दंब द्वेश लोब पाप और अभिमान को छोड़ देना चाहिए क्यों चर्चा हो रही है इसकी भी चर्चा करेंगे पत्नी को काम, दंब, द्वेश, लोभ, पाप और अभिमान को छोड़ देना चाहिए क्यों छोड़ देना चाहिए क्योंकि उसको जो आगे अपने परिवार का निर्मान करना है जो उसके बच्चे हैं, उसकी संसति हैं उसका जो निर्मान करना है वो बहुत बहुत आवश्यक है तो कहा उद्यता नित्यम अर्थात उसे निरंतर सेवा के लिए तत्पर रहना चाहिए अपने परिवार के अब आप कहेंगे क्या पत्नी का ही ठेका है जो सेवा करेगी कह सकते हैं कोई बराई निया आजकल तो लोग तंतर है कुब बोलो जिसके मन में वार उतना बोलो नहीं आप अगर यह कहते हैं कि क्या उन्हों नहीं ठेका ले रखा है मैं कहुँगा नहीं ठेके वाली बात नहीं है लेकिन उनसे अच्छा कोई कर भी नहीं सकता बात यह है उनसे अच्छा कोई कर नहीं सकता उनसे बेस्ट कोई कर नहीं सकता क्योंकि उनके पास भगवान की दिली एक सबसे बड़ी चीज़ उसको ममता बोलते है वो सरव उनी के पास है और उस ममता का कोई तोड़ नहीं है उसका कोई आप्शन नहीं बना उसका कोई और वैसी चीज़ बनी नहीं आसकता उसके पास सहिंशीलता है वैसी सहिंशीलता आस तक किसी पुरुश्में नहीं देखी जा सकती इत्ता है मान के चलना तो जिसके पास प्रेम है सहिंशिलता है वही एक अच्छे निरमान को बना सकता है कर सकता है वही कर सकता है कोई नौर्मल व्यक्ती नहीं कर सकता और अगर वो करने की इस्तिती है आप अपने बच्चों को एक महान दिव्विदर्शन देना चाहते हैं तो उसके लिए आपको ये च्छे चरणों की कामना कर रहे हैं श्री मैत्री जी कह रहे हैं विद्रूर जी ऐसा हो जाए क्या हो जाए कि पत्नी को काम, दम, द्वेश, लोब, पाप, अभिमान छोड़ देना चाहिए क्यों? क्योंकि उसके अलावा उसके बच्चों को डिजाइन कोई करी नहीं सकता इसलिए छोड़ देना चाहिए और अगर उसने ऐसा कर लिया तो वो अपने बच्चों को वे दुरूर प्लैलाद बना सकती है बना सकती है उसी के हाथ में बनाने वाली वो ही है कोई और नहीं बनाता कोई नहीं बनाता और यह जब तक न समझा जाएगा तब तक जीवन नहीं